डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कर्क यानी कि Cancer के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि ये वीडियो है अप्रैल मई जून 2023 इन तीन महीनों के त्रिमासिक राशिफल का। 90 दिनों में ग्रहों के क्या स्थिति रहेगी, क्या क्या महत्वपूर्ण बदलाव आएंगे, इन सभी चीज़ों को इसमें मैं कवर करूंगा। मेरे चैनल पर विस्तृत मासिक राशिफल तो आते ही हैं, लेकिन जो ये त्रिमासिक राशिफल है ये एक तरह से आपको बताने के लिए है कि आने वाले 90 दिनों में क्या क्या महत्वपूर्ण बदलाव होंगे। बड़ी बड़ी चीज़ों पर ज़्यादा चर्चा करूंगा। और वैसे भी इन तीन महीनों में बहुत कुछ हो रहा है। सूर्य उच्च के होंगे, मंगल नीच के हो जाएंगे, बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा, गुरु चांडाल योग बनेगा और अंत तक आते आते यानी कि जून तक आते आते शनि भी वक्री हो जाएंगे। तो बहुत कुछ हो रहा है इस तीन महीने में। पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही चीज़ों पर चर्चा करूंगा और वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा। कहाँ से देखिए राशिफल, जैसा मैं कई बार बताता आया हूँ कि टेक्निकली पॉसिबल है नहीं कि लग्न राशि से और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल बने। अगर आपको अपना लग्न पता है, लग्न से ऑब्जर्व करेंगे, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जिनको लग्न नहीं पता वो राशि से देख सकते हैं। अर्थात अगर आपका लग्न कर्क है या राशि कर्क है, दोनों से ही ऑब्जर्व कीजिए, आपको कुछ ना कुछ गाइडेंस प्राप्त होगी। राशिफल आपकी कुंडली का विश्लेषण नहीं होता, राशिफल केवल गाइडलाइंस होती हैं, गाइडेंस होती हैं, उसी रूप से उसको देखा कीजिए। तो शुरुआत करते हैं कर्क के लिए तीन महीने के त्रिमासिक राशिफल का। शुरुआत अप्रैल से करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण महीना है सभी के लिए, न केवल कर्क के लिए, सभी के लिए, लेकिन कर्क के लिए बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है। कारण क्या है? दसवां घर, दसवां घर कार्यस्थान है, कर्म क्षेत्र है, सबसे स्ट्रॉन्ग केंद्र भाव है। तो यहाँ पर अप्रैल के पहले हफ्ते को देखें तो राहु, बुध और शुक्र की युति रहेगी और शनिदेव की दृष्टि रहेगी, यानी कि तीन चार ग्रहों का प्रभाव आपके दसवें घर पर। तो अप्रैल के पहले हफ्ते में ही कार्य क्षेत्र में कुछ बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है, खासकर जो लोग नई जॉब ढूंढ रहे थे। चौदह अप्रैल को देखिए क्या होगा। आपके जो धन स्थान के स्वामी हैं सूर्य महाराज, वो दसवें स्थान में आ जाएंगे और वहां पे आकर उच्च के भी हो जाएंगे और दिग्बली भी हो जाएंगे। साफ बता रहे हैं कि ये महीना कहीं ना कहीं कार्य क्षेत्र के लिए ही सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि सूर्य की बात कर रहे हैं तो जो लोग सरकारी जॉब करते हैं अच्छा होगा उनके लिए, जो सरकारी जॉब ढूंढ रहे हैं उनके लिए अच्छा होगा, और जो कोई सरकारी एग्जाम दे रहे हैं करियर के लिए, जॉब के लिए, उनके लिए भी महीना बहुत अच्छा है।
सूर्य क्योंकि दिग्बली भी रहेंगे तो ना केवल कार्य क्षेत्र में, पूरे जीवन में आपकी अथॉरिटी रहेगी। कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के बहुत अवसर प्राप्त होने वाले हैं। इस महीने का या कहिए पूरे साल का जो सबसे महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन होने वाला है वो है बृहस्पति महाराज का राशि परिवर्तन, यानी कि देवगुरु बृहस्पति जुपिटर 22 अप्रैल को मेष में प्रवेश कर जाएंगे और दोबारा कहाँ आ रहे हैं आपके वो? दसवें घर में। अब देखिए, दसवें घर में पहले इतने ग्रहों का प्रभाव था, अब बृहस्पति भी आ जाएंगे। बृहस्पति आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी है। बृहस्पति आपके लिए जब दसवें घर में आएंगे तो गुरु चांडाल योग बनाएंगे और गुरु चांडाल योग आज के लिए बहुत अच्छा होता है। बृहस्पति जैसा मैंने कहा नवम भाव के स्वामी है, कर्म धर्माधिपति योग भी बनाएंगे। अब देखिए दसवें घर पर कितना प्रभाव है और जो डबल एक्टिवेशन होता है बृहस्पति और शनि का वो भी हो रहा है दसवें घर पे ही। कारण क्या है? दसवें घर में बृहस्पति है, बृहस्पति का अफेक्ट हो गया, शनि की दृष्टि है दसवें घर पर। कंफर्म है कि ये जो महीना है अप्रैल का वो कर्क के लिए कार्य क्षेत्र के संबंध से बहुत चेंज लेके आने वाला है। एक तरह से बहुत महत्वपूर्ण ये महीना आपके लिए करियर के हिसाब से है। जॉब चेंज करनी है, प्रमोशन प्राप्त करनी है, जॉब में कुछ नया करना है, नए रोल्स अपनाने हैं, अपना पोर्टफोलियो, अपना प्रोफाइल चेंज करना है, हर चीज़ के लिए जो अप्रैल का महीना है यहाँ से आपको बहुत सकारात्मकता देखने को मिलेगी। अब जो बृहस्पति हैं वो आपके लिए छठे भाव के भी स्वामी हैं, तो इस हिसाब से वो अर्थ त्रिकोण के स्वामी भी बन गए और उनका दसवें घर में बैठना भी साफ बता रहा है कि आपके लिए कार्य क्षेत्र में कुछ ना कुछ बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। अब देखिए, बृहस्पति जब दसवें घर में बैठ रहे हैं तो दो छः दस ये तीनों भावों को वो कनेक्ट कर रहे हैं अपनी दृष्टि द्वारा या अपने वहां पे बैठने से, तो तीनों ही अर्थ त्रिकोण है, मैं कई बार बता चुका हूं। मान लीजिए कि महीना आपको करियर में बहुत कुछ देकर जाने वाला है। धन की वृद्धि अवश्य होगी। मंगल बारहवें स्थान में बने रहेंगे इस महीने, जो कि आपके योग कारक हैं। जो लोग बाहर जाना चाहते थे उनको मदद मिलेगी इस महीने। लेकिन मंगल नीच अभिलाषी भी हो गए हो जाएंगे क्योंकि वो नीच की राशि की तरफ बढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा गुस्सा और लालच दोनों ही आपका इस महीने बढ़ेगा। जो लोग विदेश में जॉब ढूंढ रहे थे उनके लिए महीना काफ़ी अच्छा हो सकता है। बुध महीने के अंत में यही बृहस्पति के राशि परिवर्तन के आसपास वक्री हो जाएंगे और क्योंकि वो आपके दसवें घर में ही वक्री होंगे तो आपसे कार्य क्षेत्र में उस टाइम पे छोटी मोटी गलतियां हो सकती हैं, कम्युनिकेशन गैप आ सकते हैं, उस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। इस महीने आपको किन किन चीज़ों पर बहुत फोकस करना है या गलतियां कहाँ हो सकती है, नेगेटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं। सबसे पहला, जैसा मैंने कहा मंगल नीच अभिलाषी है, उनकी चौथी दृष्टि तीसरे घर पर रहेगी, कम्युनिकेशन गैप बहुत आएंगे, ध्यान रखिएगा। बहुत सारे ग्रहों का प्रभाव दसवें घर पर आपके ईगो को भी बढ़ा सकता है, उसको भी थोड़ा कंट्रोल करिएगा। शनि का प्रभाव इतने सारे ग्रहों पर दृष्टि द्वारा ये आप अचानक से आपको अपने कार्य क्षेत्र में कोई बड़ा निर्णय लेने पर मजबूर कर सकता है। आप इम्पल्सिव होकर कोई निर्णय ले लेंगे और वो लॉन्ग टर्म में शायद गलत हो सकता है। तो संभावनाएं तो बनेंगी, लेकिन कुछ भी जल्दबाजी में मत कीजिएगा, महंगा पड़ेगा।
इस महीने लोअर बैक में आपके बहुत दर्द रहेगी। अगर आपको किसी को भी आ, कोई स्लिप डिस्क आदि की प्रॉब्लम है तो वहाँ पे दिक्कत थोड़ी और बढ़ सकती है। और स्लीप डिसऑर्डर्स भी और पेट के रोग भी इस महीने बहुत तंग करेंगे। अब मंगल की दृष्टि क्योंकि छठे स्थान पर भी बता बन रही है, यानी कि ये भी बता बता रहा है कि कुछ ना कुछ आपका कानूनी कार्य इस महीने थोड़ा सा अटक सकता है या किसी कानूनी दाव पेच में आप फंस सकते हैं। मई की बात करते हैं, ये महीना अच्छे और बुरे दोनों बदलाव लेकर आएगा। बृहस्पति इस महीने दसवें घर के पूरे रिजल्ट देना शुरू कर देंगे। कार्यक्षेत्र में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको बृहस्पति के कारण, क्योंकि अप्रैल के अंत में उनका राशि परिवर्तन हुआ था तो इस महीने प्रभाव उनका ज़्यादा देखने को मिलेगा। सोलह मई को बुध मार्गी हो जाएंगे, इक्कीस बाईस अप्रैल को वक्री हुए थे, तो इस बीच में कुछ कम्युनिकेशन गैप, कुछ गलतियां आपसे कार्यक्षेत्र में होंगी, उसमें बदलाव देखने को मिलेगा। दस मई को बहुत महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन होगा मंगल का। इस महीने का सबसे महत्वपूर्ण रहेगा वो राशि परिवर्तन आपके लिए। मंगल आपके लिए योग कारक हैं, लग्न में आ जाएंगे लेकिन नीच के हो जाएंगे। अब योग कारक ग्रह का लग्न में आना कई चीज़ों के लिए अच्छा भी होता है, कार्य जो अटक रहे थे पूरे होंगे। आपके लिए जो मंगल है वो चौथे घर को देखेंगे, यानी कि आपके प्रॉपर्टी खरीदने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर आप प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो महीना अच्छा है, बिजनेस में फ़ायदा होगा, सातवें घर को देखेंगे। और क्योंकि पंचम के स्वामी हैं और आठवें घर को देखेंगे, जो स्टूडेंट्स रिसर्च करते हैं उनके लिए भी अच्छा महीना रहेगा। और पंचम के स्वामी का लग्न में होना भी स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है और ये अपने आप में राजयोग भी बनाता है। क्रिएटिव बहुत रहेंगे। मंगल केंद्र के स्वामी भी हैं, मंगल त्रिकोण के स्वामी भी हैं, ये भी दो तरह के राजयोग आपके लिए बना रहे हैं। लेकिन मंगल नीच के हैं तो आपकी सेहत पर इसका एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा दस मई के आसपास, उसके आने वाले जो दो तीन दिन हैं या एक हफ्ता मान लीजिए, वहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आपके लड़ाई झगड़े भी उस टाइम पे हो सकते हैं और अचानक से आप पर झूठे आरोप भी लग सकते हैं। इन सब चीज़ों का बहुत ध्यान देना है। सूर्य हर महीने की तरह राशि परिवर्तन पंद्रह मई को करेंगे और वृषभ में आ जाएंगे, जो कि आपका लाभ स्थान है, और सूर्य का लाभ स्थान में आना बहुत अच्छा ही होता है। धन कमाने की नई संभावनाएं खुलेंगी। जो लोग जॉब करते हैं इंक्रीमेंट के चांसेस बनेंगे और प्रमोशन या फिर सैलरी को बढ़ाने की बात आप करना चाहते हैं अपने ऑफिस में, बहुत अच्छा टाइम होगा। शुक्र का राशि परिवर्तन मई के शुरुआत में ही हो जाएगा, दो मई को, और वो सबसे प्रिय स्थान अपने यानी कि बारहवें घर में मिथुन राशि में आकर बैठ जाएंगे। शुक्र जो कि आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं, वो बारहवें घर में बैठ जाएंगे मई में, यानी कि दो मई को। और बारहवां घर उनका बहुत प्रिय है, जैसा मैं कई बार बता चुका हूँ। तो जो लोग एमएनसी आदि में काम करते हैं लाभपूर्ण समय होगा। विदेश जाना चाहते हैं लाभपूर्ण समय होगा। और क्योंकि शुक्र चौथे घर के स्वामी भी हैं, तो अगर आप परमानेंट रेजिडेंस अप्लाई करना चाहते थे तो उसके लिए भी समय बहुत अच्छा होगा। प्रॉपर्टी से संबंधित कोई वाद विवाद चल रहा था उसको सुलझाने के लिए समय अच्छा है।
अब देखिए, शुक्र का बारहवें स्थान में आना मोक्ष त्रिकोण को एक्टिवेट कर रहा है, क्योंकि चार आठ बारह ये चारों तीनों ही स्थान एक्टिवेट हो जाते हैं। चौथे में आपके केतु रहेंगे, मोक्ष के कारक हैं। आठवें में शनि और बारहवें में अब आ जाएंगे शुक्र। तो मई का महीना एक तो और आपके लिए भौतिक सुखों में वृद्धि करेगा, आध्यात्मिक जर्नी भी आपकी स्टार्ट हो सकती है। हो सकता है किसी बड़े तीर्थ स्थल पर जाने का भी आपको अवसर प्राप्त हो। इस महीने में आपको ध्यान किस चीज़ का रखना है? खर्चे बहुत बढ़ेंगे इस महीने में। शुक्र का अपने आप बारहवें घर में आना कभी कभी खर्चे अचानक से बढ़ाता है, शौक बढ़ जाते हैं क्योंकि। और कर्क ये जो जातक होते हैं ये वैसे भी थोड़े खर्चीले होते हैं। इस महीने भाई बहनों से वाद विवाद हो सकते हैं, दोस्तों से भी दूरियां आ सकती हैं। इस महीने पैसे का उधार बिल्कुल मत दीजिएगा, किसी को वापस नहीं आएगा। और सर पर चोट लगने से छोटा मोटा एक्सीडेंट भी हो सकता है, तो इन सब चीज़ों का थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। जून की बात करते हैं, ये महीना तो सभी के लिए महत्वपूर्ण है, कर्क के लिए और भी महत्वपूर्ण हो जाता है। शनि आपके अष्टम भाव में बैठकर वक्री हो जाएंगे सत्रह जून को। अष्टम में बैठा जब ग्रह कोई वक्री होता है, स्पेशली जब शनि की बात कर रहे हैं, तो जीवन में अचानक से स्थिरता की कमी आ जाती है। बहुत सारे बदलाव आते हैं, अच्छे और बुरे दोनों आते हैं। ये वो समय है जब आपको कुछ बड़ा निर्णय लेने से अपने आप को कुछ समय के लिए दूर रखना है। आपको ध्यान रखना है कि ये समय थोड़ा सेंसिटिव रहेगा, इसलिए कुछ भी बड़े कर, बड़ा करने से अपने आप को थोड़े दिन के लिए एटलीस्ट रोक लें। सत्रह जून को होगा ये, तो उसके आसपास का समय थोड़ा सेंसिटिव रहेगा। जो भी ग्रह वक्री होता है वो स्ट्रांग हो जाता है, चेष्ट बल मिल जाता है। मैं नेगेटिव पॉजिटिव की बात नहीं कर रहा, लेकिन स्ट्रांग हो जाता है। और वक्री ग्रह आपके दसवें घर को देख रहा है, जहां पे गुरु बैठे हैं, गुरु चांडाल योग बनाकर बैठे हैं, तो आपको कार्य क्षेत्र में चमकने का मौका मिल सकता है, उभरने का मौका मिल सकता है। लेकिन इस महीने ऑफिस पॉलिटिक्स आपको भयंकर रूप से तंग करेगी, स्पेशली अगर आप बड़ी पोस्ट पे काम करते हैं, गवर्नमेंट जॉब करते हैं, तो आपको ऑफिस पॉलिटिक्स इस महीने बहुत तंग करने वाली है। सत्रह जून के आसपास जो भी दिन है बहुत सेंसिटिव रहेंगे, मैं बता चुका हूं, तो आपको बहुत संभल कर इस समय पर आगे बढ़ना है। प्रॉपर्टी से लाभ कमाने के लिए समय अच्छा रहेगा, स्पेशली एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से। कोई आपकी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है उसको बेचना चाहते थे या उसका कुछ वाद विवाद चल रहा था उसको सॉल्व करना चाहते थे, ये समय उसके लिए अच्छा रहेगा। आ, घर के बड़ों से और फैमिली से भी आपको कुछ लाभ मिल सकता है। मंगल और शनि इस महीने एक दूसरे से छः आठ में बैठ जाएंगे, तो गुस्सा थोड़ा सा बढ़ेगा, फ्रस्ट्रेशन थोड़ा सा बढ़ेगा। शुक्र तीस मई को ही राशि परिवर्तन कर जाएंगे, तो उनका प्रभाव जून में ज़्यादा देखने को मिलेगा और वो आपके लग्न में ही आ जाएंगे तीस मई को, तो इस पूरे महीने शुक्र का प्रभाव आपके लग्न से ही ज़्यादा देखने को मिलेगा। और पूरे महीने में शुक्र का लग्न में बने रहना आपके लिए भौतिक जीवन में बहुत अच्छे प्रभाव देकर जाएगा। इस महीने आपको ध्यान किसका रखना है? शुक्र मंगल की युति लालच बढ़ाती है, तो मंगल और शुक्र की युति लग्न में हो जाएगी, लालच थोड़ा बढ़ेगा, वासना बढ़ेगी, गलत कार्य करवा सकते हैं।
वक्री शनि वाणी के स्थान पर दृष्टि डालेंगे तो वाणी में कड़वाहट आ सकती है, स्पष्टता की कमी आ सकती है। और क्योंकि नीच के मंगल के साथ शुक्र की युति हो रही है और गुरु चांडाल योग केंद्र में मंगल और शुक्र से बन रहा है, यानी कि व्यक्ति कुछ पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। थोड़ा सा बच के रहिएगा। इस महीने में हार्मोनल डिसऑर्डर्स और स्लीप डिसऑर्डर्स बहुत तंग करेंगे, नसों के रोग भी तंग कर सकते हैं। उपाय की बात कर लेते हैं। चार सरल उपाय आपको करने हैं। महीने की शुरुआत में ही चावल और दूध का दान करना है किसी भी मंदिर में। दूसरा उपाय, शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग का चंदन से विलेपन करके ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। तीसरा उपाय, काली चालीसा का पाठ करना है आपको चार बार और किसी भी पशु की सेवा करनी है। ये उपाय अप्रैल के शुरुआती भाग में ही कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं तो जब भी वीडियो देखते हैं तब कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये तीन महीने का त्रिमासिक राशिफल जो कर्क के लिए बनाया है मैंने, ये आपको पसंद आएगा, आपके काम आएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम।